Hello everyone, welcome to Easyway. Easyway channel पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, स्टडी करने वाले हैं preposition के बारे में, ठीक है। जितने भी इंपॉर्टेंट preposition हो गए, जैसे At, in हो गया, ठीक है, from, for, since, beside, ठीक है, ईट, इन टू, जितने भी for, from, ठीक है, जितने भी इंपॉर्टेंट preposition आते हैं, लगभग टोटल बारह preposition, बारह चौबीस preposition हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं, ठीक है। उसके बारे में अच्छे से पढ़ने वाले हैं कि कौन सा preposition कहाँ पे यूज होता है, किस कंडीशन पे At का यूज होता है, किस कंडीशन में in का यूज होता है, कब हम into का यूज करेंगे, कब हम in का यूज करेंगे, कब हम for का यूज करेंगे, कब हम from का यूज करेंगे, कब हम since का यूज करेंगे, कब हम for का यूज करेंगे, ठीक है। ये सारा कुछ इसमें एकदम अच्छे तरह से, एकदम पूरा हिंदी से, एकदम अंग्रेजी से, एकदम बेसिक लेवल से पढ़ते हुए इस वीडियो को आगे बढ़ेंगे। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा तक देखिए, ला-, लास्ट तक देखिए। मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देख लेते हैं तो फिर preposition में आपको आने वाले टाइम में दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। आप आराम से preposition का क्वेश्चन बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला preposition है वो है At और in, ठीक है। तो देखिए हम लोग देखते हैं कि At का यूज हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं, किस सिचुएशन में हम लोग At का यूज करेंगे, ठीक है। तो At का प्रयोग छोटे कस्बे, कस्बे मतलब होता है गाँव, ठीक है, विलेज, छोटे कस्बे और गाँव के लिए होता है, ठीक है। यानी कि At का यूज हम लोग वहाँ करेंगे जहाँ पे छोटे कस्बे हो, मतलब छोटा गांव हो, छोटा टाउन हो, जबकि, जबकि in का प्रयोग बड़े नगरों और देशों के लिए होता है, ठीक है। यानी कि वैसे वाक्य, वैसा सेंटेंस है जिसमें छोटे नगरों या छोटे विलेज का, विलेज की बात किया जा, किया जा रहा है, तो वहाँ पे हम लोग At का यूज करेंगे, ठीक है। जैसे राम लिव At Rampur, ठीक है, देखिए रामपुर विलेज का नाम है, ठीक है। In कानपुर, कानपुर देखिए सिटी का नाम है, सिटी बड़ा, कानपुर क्या बड़ा सिटी है, बड़ी शहर है, तो इसलिए यहाँ पे in का यूज हुआ। और क्योंकि रामपुर एक गांव का नाम है, छोटा गांव का नाम है, इसलिए यहाँ पे हम लोग At का यूज किए। तो राम लिव्स At Rampur, यानी कि राम रामपुर में रहता है, जो कि कानपुर में है, in कानपुर, ठीक है। रामपुर कहाँ है? In कानपुर में, ठीक है। तो यहाँ पे बड़ा सिटी है, शहर है, इसके लिए हमको in का प्रयोग करना पड़ा। और रामपुर जो कि छोटा कस्बा है, विलेज है, उसके लिए हम लोग At का यूज करना पड़ा, ठीक है। We live in Delhi, यहाँ पे देखिए At नहीं in होगा, क्यों? क्योंकि दिल्ली बड़-, बड़ी शहर है, सिटी है, ठीक है, सिटी है, देश की राजधानी है, तो इसलिए हमको यहाँ पे At नहीं in का प्रयोग करना पड़ा, ठीक है। यहाँ पे अगर जो पटना भी रहता है तो in का यूज करना होता है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं दूसरा पॉइंट, दूसरा कंडीशन है कि At का प्रयोग निर्धारित समय तथा in का प्रयोग लंबी अवधि के लिए किया जाता है। देखिए At का प्रयोग निर्धारित यानी फिक्स समय के लिए किया जाता है, ठीक है, और in का प्रयोग लंबी अवधि के लिए यानी कि लॉन्ग टाइम के लिए किया जाता है, ठीक है, जहाँ पे हम लोग ज़्यादा दिन के लिए जाए, जैसे कि Ram will go to Jaipur in the evening, ठीक है। इवनिंग देखिए लंबा टाइम है, फिक्स नहीं, जैसे फिक्स रहता कि छः पी एम जाएगा, Ram will go to Jaipur at the six P M, तो यहाँ पे At का यूज होता है at the six P M, ठीक है। लेकिन यहाँ पे in का यूज इसलिए हुआ कि इवनिंग का देखिए, इवनिंग हम लोग क्या चार बजे पाँच बजे से लेकर आठ बजे तक कोई इवनिंग आता है, तो इवनिंग का ड्यूरेशन थोड़ा सा लंबा होता है, ठीक है, टाइम ड्यूरेशन ज़्यादा होने के कारण यहाँ पे हम लोग इन का प्रयोग किए, ठीक है। They left at eight o'clock, देखो देखिए यहाँ पे एकदम एट इसलिए यूज किया क्योंकि यहाँ पे फिक्स टाइम दिया हुआ है एट ओ क्लॉक, ठीक है, सेवन ओ क्लॉक, सिक्स ओ क्लॉक, जहाँ पे फिक्स नंबर ऑफ टाइम मतलब फिक्स टाइम दिया रहेगा वहाँ पे हम लोग एट का यूज करेंगे। और जहाँ पे रेंज मतलब दिया होगा, एक पीरियड ऑफ टाइम दिया रहेगा, वहाँ पे हम लोग इवनिंग का यूज करेंगे, ठीक है, इन का यूज करेंगे, जैसे in the evening, they left at, they left at eight o'clock in the evening, ठीक है। अब हम लोग बात, ये तो हो गया एट और इन का प्रयोग कहाँ कहाँ हम लोग करते हैं, ठीक है। तो अब आई होप कि आप समझ गए होंगे कि एट का प्रयोग हम लोग छोटे कस्बे गांव के लिए किया जाता है, इन का प्रयोग हम लोग बड़े शहर के लिए क्या करते हैं। फिर एट का और दूसरा कंडीशन क्या है कि एट का प्रयोग निर्धारित यानी फिक्स टाइम के लिए करेंगे, जैसे seven o'clock, four o'clock, six o'clock ऐसे। और इन का प्रयोग लंबे टाइम के लिए, जैसे आफ्टरनून के लिए, मॉर्निंग के लिए, इवनिंग के लिए, नाइट के लिए ऐसे यूज करेंगे, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं, अब हम लोग पढ़ेंगे कि इन और इनटू का प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, ठीक है। तो इन का प्रयोग अस्थिरता, पोजीशन एट रेस्ट, अस्थिरता मतलब जो जो चीज़ अस्थिर है, एट रेस्ट में है, उसके लिए यूज यूज करेंगे। इनटू का प्रयोग होता है गति, मोशन के लिए होता है, ठीक है। तो इन का प्रयोग अस्थिरता मतलब पोजीशन एट रेस्ट के लिए यूज करता है, और इनटू का प्रयोग होता है गति, मोशन के लिए होता है, ठीक है। जैसे he is in the room, ठीक है, वह रूम के अंदर, he is in the room, देखिए यहाँ पे वो रूम के अंदर अस्थिर से बैठा हुआ है, यानी कि रूम के अंदर बैठा हुआ है। He is in the room, room के अंदर है। यहाँ पे क्या मोशन कहीं भी दिख रहा है, कहीं पे हलचल दिख रही है कि हाँ वो कहीं जा रहा है, कहीं आ रहा है, नहीं, वो रूम के अंदर है, तो इसलिए यहाँ पे इन का यूज किए हैं, ठीक है। He came into the room, वो रूम के अंदर आ रहा है, यहाँ पे इनटू इसलिए यूज किए हैं क्योंकि वो मोशन में है, वो रूम के अंदर आ रहा है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे इनटू, यहाँ पे ये इन नहीं कर सकते, he came in the room नहीं कर सकते, यहाँ पे इनटू कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे मोशन है, अस्थिरता नहीं है, ठीक है। जहाँ पे अस्थिरता रहेगा वहाँ पे इन का यूज होगा, ठीक है। अगला जो preposition है तीसरा नंबर पे वो है आपका Since और For. Since और For का यूज हम लोग कहाँ कहाँ करेंगे। देखिए Since और For, Since का प्रयोग निश्चित समय, पॉइंट ऑफ टाइम के लिए होता है, ठीक है। पॉइंट ऑफ टाइम का मतलब हो गया निश्चित, एकदम फिक्स है, फोर ओ क्लॉक, थ्री ओ क्लॉक, ठीक है। तथा For का प्रयोग अनिश्चित समय, पीरियड ऑफ टाइम के लिए, इसमें पीरियड ऑफ टाइम निश्चित यानी फिक्स नहीं होगा, इसमें हो सकता है कि एक दिन का नाम हो, इवनिंग हो, वही बात है, अनेक के लिए होता है। जैसे I have know her since nineteen ninety four, ठीक है। Since का प्रयोग निश्चित point of time, point of time यहाँ देखिए उन्नीस सौ चौरानवे से हम इसको जानते हैं, ठीक है। I have know her since कब से जान रहे हैं, उन्नीस सौ चौरानवे से, यहाँ से फिक्स टाइम दिया हुआ नाइनटीन नाइन्टी फोर, ठीक है। He has been suffering from fever for two days, देखिए यहाँ पे पीरियड ऑफ टाइम दिया हुआ है दो दिन से, यहाँ पे फिक्स नहीं दिया हुआ है, पीरियड ऑफ टाइम दिया हुआ है, इसलिए यहाँ पे हम लोग For का यूज किए हैं। जहाँ पे पीरियड ऑफ टाइम यानी कि लम टाइम का ड्यूरेशन दिया हुआ, पीरियड ऑफ टाइम दिया हुआ, वहाँ पे हम लोग For का यूज करेंगे। He has not meet me since Sunday, देखिए यहाँ पे भी फिक्स टाइम दिया हुआ संडे, संडे क्या फिक्स है, रविवार से नहीं मिले हैं। He has not meet me since Sunday.
ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं Beside और besides का यूज हम लोग कहाँ करेंगे। अगली जो preposition है वो है Beside और besides. ठीक है, तो Beside का अर्थ है निकट या पास। ठीक है, Beside का क्या अर्थ है? निकट और या पास। तो Beside का अर्थ है निकट या पास में, जैसे by the side of. ठीक है, जो मेरे साइड में एकदम मेरे पास बैठा हुआ है, जैसे मेरे पास अभी किताब रखी हुई है या मेरे पास मेरा दोस्त बैठा हुआ है, ठीक है, इसको कहते हैं by the side of. ठीक है, तथा Beside का अर्थ है इसके अतिरिक्त, in additional, in addition to. ठीक है, in addition to. ठीक है, जैसे हो गया go and sit beside your father, जाओ और अपने फादर के बगल में बैठो, go and sit beside your father. अब besides a car he has, he has a motor bike, यानी कि कार के अलावा उसके पास एक मोटरसाइकिल भी है, अतिरिक्त मतलब एडिशन, इसके अलावा। ठीक है, ब्लू पेन के अलावा मेरे पास एक ब्लैक पेन भी है, तो उसके लिए हम लोग Beside का यूज करेंगे। ठीक है, धन्यवाद।